तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जीरे के साथ ये एक चीज़ खिला दो, दूध डबल कर लो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपनी गाय भैंस को ब्याने के बाद सब कुछ खाने पीने को दे रहे हैं और वो दूध नहीं दे रही है, ना दूध बढ़ रही है बल्कि वापस घटा रही है, तो आपने जीरे के साथ मात्र ये एक चीज़ खिलानी है, उससे आपकी गाय भैंस का दूध डबल हो जाएगा। क्योंकि शीशपाल मलिक है तो don't worry, tension नहीं लेने का। पशुओं की हर समस्या, हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो वो एक चीज़ कौन सी है और कितने दिन वो खिलानी है, कैसे खिलानी है, वो सब कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों, अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, साथ ही हमारे Facebook page today farming zone को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जीरे के साथ आप कैसे अपनी गाय भैंस का दूध डबल कर सकते हैं एक चीज़ खिलाकर, वो आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपने कुछ दो तीन बातों का ध्यान रखना। उसमें क्या है, उसमें आपने अपने पशु की समय समय पर डीवार्मिंग ज़रूर करते रहना है, यानी उसके पेट में जो कीड़े हो जाते हैं उनकी सफाई ज़रूर करते रहना है। पहली डीवार्मिंग ब्याने के 20-22 दिन बाद की जाती है और उसके बाद हर तीसरे महीने उसको पेट के कीड़ों की दवाई देकर उसके पेट के कीड़ों की सफाई की जाती है, तभी आपका पशु पूरे ब्यात पूरा दूध दे पाता है। दूसरी चीज़ दोस्तों, जब भी आप अपने पशुओं को ये पेट के कीड़ों की दवाई देते हैं या जो जू चीचड़ किलनी होती है उनको मारने की दवाई देते हैं या तो फिर स्किन पे भी लगाते हैं, तो ये जो सभी दवाइयाँ इस तरह की होती है वो एक जहर होती हैं जो कि सीधे पशु के लीवर पर अटैक करती है, लीवर को कमज़ोर करती है। तो लीवर की कमज़ोरी को दूर करने के लिए जब भी आप ये इस तरह की दवाई देते हैं तो उसको 10 दिन तक कोई भी अच्छी कंपनी का लीवर टॉनिक ज़रूर दे।
सामने आप कुछ कंपनियों के लीवर टॉनिक देख रहे हैं, इनमें से कोई भी एक ले आइए और 50 एम एल सुबह 50 एम एल शाम को अपने पशु को दे दीजिए। आपके पशु की सारी लीवर की जो कमज़ोरी है वो दूर हो जाएगी, पशु अच्छा खाएगा, अच्छा पिएगा, दूध भी अच्छा देगा। तीसरी चीज़ दोस्तों ये नहीं है कि जो मैंने बता दिया वो आपने खिला दिया बस उससे ही दूध बढ़ जाएगा, नहीं, उसके लिए आपने अपने पशु को संतुलित आहार ज़रूर देना होगा। संतुलित आहार क्या होता है, जिसमें अनाज भी हो, अनाज का मतलब गेहूं भी हो, मक्का भी हो, थोड़ा बाजरा भी हो, थोड़ा जौ भी हो, इसके अलावा कुछ दालें भी हो जैसे सोयाबीन की दाल, मूंग की दाल, थोड़ा चना भी होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों कुछ एनर्जी बूस्टर होते जैसे कि मेथी होती है, गुड़ होता है और अजवाइन वगैरह, जीरा, सौंफ वगैरह, ये सभी भी थोड़े थोड़े ज़रूर होने चाहिए। इसके साथ ही दोस्तों लगभग 250 ग्राम गुड़, गर्मियों में 250 ग्राम और सर्दियों में आधा किलो तक गुड़ आपने ज़रूर देना है। साथ ही दोस्तों रोज़ के दो चम्मच मीठा सोडा उसमें ज़रूर डालना है और इतना ही नमक ज़रूर आपने उसमें डालना है, तो आपका पशु जो है पूरे ब्यात पूरा दूध देगा। और दोस्तों आप ये सब भी दे रहे हैं फिर भी आपका पशु दूध नहीं दे रहा है, बढ़ भी नहीं रहा है दूध उसका और वापस घट रहा है, तब आपने ये नुस्खा करना है। इसके लिए आपने क्या करना है, आपने जीरा तो लेना ही है रोज़ का 50 ग्राम, तो जीरा आप आधा किलो ले आइए, सफ़ेद जीरा होना चाहिए। तो ये सफ़ेद जीरा आपको हो सकता है जो किराने स्टोर होते हैं वहाँ पर आसानी से मिल जाएगा। अगर वहाँ किसी कारण से ना मिले तो जो पंसारी की दुकान होती है हर शहर में, वहाँ पर तो आपको मिल ही जाएगा, वहाँ से ले आइए। तो आधा किलो आपने जीरा लेके आना है, सफ़ेद जीरा। जीरे में क्या होता है, जीरे में फाइबर होता है, प्रोटीन होता है, फैट होता है, कार्बोहाइड्रेट्स होता है, आयरन होता है, मैग्नीशियम होता है, मैग्नीज होता है, कैल्शियम होता है, potassium, zinc, copper, phosphorus, zinc, folate, niacin, pyridoxine, ये सब प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके साथ ही बहुत सारे विटामिन्स भी पाए जाते हैं जैसे कि vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin K। इसके अलावा विटामिन बी के कॉम्प्लेक्स पाए जाते हैं जैसे vitamin B, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three. तो ये इतनी सारी चीज़ें एक जीरे में होती है जो कि सभी दूध बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़रूरी होती हैं और इससे दूध बढ़ता भी है दोस्तों, काफ़ी मात्रा में बढ़ता है। तो ये एक तो आपने जीरा ले आना है, आधा किलो ले आइए, उसको पीस कर एक बर्तन में रख लीजिए और रोज़ का 50 ग्राम ये जीरा आपने जो भी आप अपने पशु को खाने पीने के लिए दलिया दे रहे हैं या फिर फीड बंटा जो भी दे रहे हैं उसमें मिलाकर आपने देना है और दिन में ये एक ही बार आपने मिलाना है। तो एक तो ये सफ़ेद जीरा हो गया, दूसरी चीज़ हो गई 50 ग्राम पीले रंग की सतावर आपने अपने पशु को देनी है। दोस्तों, ये सतावर तो पशुओं के लिए वरदान है और इसके बिना दूध की कामना नहीं की जा सकती है। दोस्तों, सतावर दो रंग की आती है, एक सफ़ेद रंग की आती है, वो मत लेके आना, वो हमारे किसी काम की नहीं है। तो दूसरी पीले रंग की आती है, वो आपने लेकर आनी है। कितनी? आपने आधा किलो पीले रंग की सतावर लेकर आनी है और उसको भी कूट कर बारीक पाउडर बनाकर आप एक सूखे बर्तन में रख लीजिए। वो भी आपने रोज़ का 50 ग्राम पाउडर जो भी आप दलिया बाट बंटा अपने पशु को खिला रहे हैं उसमें मिलाकर खिलाना है। आप दो दिन ये दोनों चीज़ें खिलाकर देख लेना, आपके पशु का कितना ज़्यादा दूध बढ़ जाएगा। और ये दोस्तों दोनों ही चीज़ें आपने 10 दिन ज़रूर खिलानी है, तब देखना आपके पशु का दूध कितनी ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाएगा। तो 10 दिन तो ये ज़रूर खिलाना दोस्तों। और जब आपके पशु का दूध बढ़ जाए तब आप इसको 20 दिन तक भी खिला सकते हैं, यानी कि जो मात्रा मैंने अभी बताई उतनी ही मात्रा में एक बार फिर से ले आए और 20 दिन तक खिला सकते हैं। कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, कोई नुकसान नहीं है, फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो दोस्तों, आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, उसका पूरा हंड्रेड परसेंट इलाज बताऊंगा। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।